अगर आपकी मर्दाना ताकत कमज़ोर है, आपकी संभोग करने की टाइमिंग कम है, आप ज़्यादा देर तक संभोग नहीं कर पाते क्योंकि आपने बचपन से ही हिला हिला कर आपने अपनी मर्दाना ताकत को गंवा दिया है, जिसकी वजह से आप बिल्कुल नामर्द और नपुंसक हो गए हैं। आपका लिंग जरा सा भी खड़ा नहीं होता। बीबी के पास बिस्तर में जाते हो तो मात्र दो से तीन मिनट के अंदर डिस्चार्ज होकर चले आते हो, क्योंकि आपकी बीबी आपको हमेशा नामर्द और नपुंसक कहती है। उसका कहना भी जायज़ है, क्योंकि दो से तीन मिनट के अंदर किसी भी औरत का पानी नहीं झड़ता। तो आप इस औषधि का इस्तेमाल करें और लगातार तीन से चार घंटे बिना रुके बिना थके बीबी की टांगे उठा उठा कर ठोके, ठोक ठोक कर बीबी की गुफा फाड़ दें, तब आपकी बीबी आपको मर्द कहेगी। तो चलिए जानें इस औषधि के बारे में। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें ताकि सभी को लाभ मिल सके। सबसे पहली चीज़ आपको लेनी है लहसुन और दूसरी चीज़ लेनी है आपको इलायची। लहसुन और इलायची का इस्तेमाल करके आप अपनी बीबी की गुफा फाड़ सकते हैं। तो सबसे पहले आपको लेना है लहसुन और इलायची। आपको इलायची 50 ग्राम की मात्रा में लेनी है और उसे अच्छी तरीके से कूट कर पीस कर पाउडर कर लेना है। उसे पाउडर करके किसी कांच के बोतल में भर कर रख दें और प्रतिदिन आपको सुबह शाम दोनों टाइम खाना खाने के बाद चार लहसुन की कलियों को छील कर कूट कर चटनी बनाएं। उसमें एक चम्मच की मात्रा में इलायची का चूर्ण डालना है और एक चम्मच की मात्रा में शहद और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करके खाना खाने के बाद उसे चाट लेना है। चाटने के बाद आपको 10 मिनट तक ना ही पानी ना ही दूध का सेवन करना है। आप सिर्फ लगातार 10 दिनों तक सुबह शाम इसका इस्तेमाल कर लें। बीबी की टांगे उठा उठा कर ठोकेंगे, चीर देंगे, फाड़ देंगे, बीबी की गुफा सुझा देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें। इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को लाभ मिल सके। मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। बाय बाय दोस्तों।